हेलो फ्रेंड्स, biomolecule का जो याद करने वाला पॉइंट है उसको मैंने लिखा है, जो neet 2025 के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। तो यहाँ पे जो जो पॉइंट है बस उसको आप समझिए, आपको रटना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। सबसे पॉइंट यह है कि fatty acid are found esterified with glycerol. जो फैटी एसिड पाया जाता है वह ग्लिसरॉल से एस्टेरिफाइड होता है। पाल्मिटिक एसिड होता है वह सोलह कार्बन वाला होता है और पूरे कार्बन मिलाकर, जैसे यहाँ पर सी डबल ओ एच को मिलाकर, ये वाला कार्बन को मिलाकर टोटल पाल्मिटिक एसिड सोलह कार्बन वाला होता है। तो और अरेकिडोनिक एसिड जो होता है वह बीस कार्बन का होता है। ये फार्मूला याद कर लीजिए लेसिथिन या फॉस्फोलिपिड का किस तरह से स्ट्रक्चर है। और यहाँ पे ये जो देख रहे हैं ये फार्मूला ये ग्लिसरॉल का है, ये C H two O H, C H two O H, C H two O H, ये ग्लिसरॉल का है। बस ध्यान में रख लीजिए कि कैसा ये फार्मूला होते हैं, क्या फार्मूला होता है। फिर लेसिथिन या फॉस्फोलिपिड का ये फार्मूला होता है। सबसे पहला आर वन यहाँ होता है, are to यहाँ होता है और इस तरह से ये टोटल फार्मूला होता है। Are to मतलब आर वन के साथ O C H O C O, तो और फिर are to के साथ C O double O C H, फिर C H two O P O, मतलब तीनों साइड से। बस फार्मूला आप याद कर लीजिए कैसे फार्मूला है, एक दो बार लिखेंगे तो आपको ध्यान में हो जाएगा फॉस्फोलिपिड या लेसिथिन का क्या फार्मूला है। अब यहाँ पर सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स में जो याद करने वाला पॉइंट है, जैसे टॉक्सिन सेकेंडरी मेटाबोलाइट में आता है वह एब्रिन होता है और रिसिन होता है। लेक्टिन्स जो होते हैं वह कॉन्कानावेलिन होते हैं और कॉन्कावेलिन ए यह लेक्टिन्स में। ड्रग्स में है विनब्लास्टिन और कुकुमिनेट। एसिड इनसॉल्युबल में है protein, nucleic acid, polysaccharide, lipid, ये सब ए, मतलब एसिड इनसॉल्युबल होते हैं। ग्लूट एक प्रोटीन है जो ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट में मदद करता है। ग्लूकोट ग्लूट एक प्रोटीन है जो ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट सेल में करने में मदद करता है। यहाँ पर इंसुलिन जो होते हैं बहुत सारे फ्रुक्टोज से मिलकर इंसुलिन का ये फॉर्मेशन होते हैं, मतलब ये जो होते हैं पॉलीसेकेराइड होते हैं, इंसुलिन इनुलिन है, सॉरी इनुलिन बहुत सारे फ्रुक्टोज से मिलकर बनाता है। इन ग्लू ग्लाइकोजन जो राइट एंड होता है रिड्यूसिंग शुगर एंड कहते हैं। और starch can hold I two, starch iodine को पकड़ सकता है इन हेलिकल पोर्शन में जो कि ब्लू कलर के दिखाई देते हैं। द स्केलेटल हेट्रोसाइक्लिक रिंग, जो स्केलेटल होते हैं heterocyclic ring is called as purine and pyrimidine. यह हेट्रोसाइक्लिक रिंग होते हैं purine and pyrimidine. In structural मतलब इन प्रोटीन स्ट्रक्चर में जो लेफ्ट एंड होता है वह टर्मिनल फर्स्ट एमिनो एसिड होता है। लेफ्ट एंड जो होते हैं लेफ्ट एंड टर्मिनल वह फर्स्ट एमिनो एसिड होते हैं। In nucleic acid of phosphate moiety links जो होते हैं न्यूक्लिक एसिड में एक थ्री डैश कार्बन से होता है और एक शुगर जो होते हैं फिफ्थ कार्बन वाले से होते हैं।
ईस्टर बॉन्ड जो बनता है किसके किसके बीच में बनता है ये याद रख लीजिए, फॉस्फेट एंड हाइड्रोक्सी ग्रुप के बीच में ईस्टर बॉन्ड का फॉर्मेशन होते हैं और अदर एंड जो होते हैं वह फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से मिलकर बना होता है। तो आप समझ गए फॉस्फो मतलब ईस्टर बॉन्ड और फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, लास्ट वाला एंड जो होता है वह फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से मिलकर बना होता है। डीएनए का बैकबोन होता है फॉस्फेट शुगर चेन, बहुत सारे फॉस्फेट शुगर चेन मिलकर डीएनए का बैकबोन बनता है। दो हाइड्रोजन हमेशा जहाँ पर ए के साथ हमेशा कॉम्बिनेशन होगा टी, जहाँ पे दो बुनका ये बताएंगे, यानी कि दो हाइड्रोजन ए एंड टी के बीच में है और थ्री हाइड्रोजन जो होता है वह जी एंड सी के बीच में। तो इस तरह से तीन ये हो गया। तो ऐसे करके बताते जी और सी का combination. At each step ascent the strand turn 36 degree on full of the helical strand would involve 10 steps और 10 बेस पेयर ये होते हैं एक हेलिकल स्ट्रक्चर में, जिसमें टोटल देखेंगे तो 34 डिग्री ये होते हैं बीटा डीएनए में। अब मेटाबॉलिक, मेटाबॉलिक ट्रांसफॉर्मेशन का एग्जांपल हो गया, जैसे removal of C O two from amino acid form amine, यानी कि जब सी ओ टू अमीनो एसिड से सी ओ टू हटता है तो वो एमाइन का फॉर्मेशन करता है, तो ये मेटाबॉलिक ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। रेट डबल और डिक्रीज होता है बाई हाफ, मतलब आप सिर्फ आधा करेंगे, एवरी 10 डिग्री सेल्सियस चेंज पर आपका जो रेट होता है डबल हो सकता है या सीधा हाफ हो सकता है, तो इतना टेम्परेचर का ये महत्व है। सी ओ टू यहाँ पे देखेंगे कार्बो, कार्बोनिक ये हो गया, मतलब एक एंजाइम है यहाँ कार्बोक्सिलेज एंजाइम, तो इफ एंजाइम अब्सेंट, अगर एंजाइम अब्सेंट होगा तो सिर्फ यहाँ पे देख लीजिए 20 मॉलिक्यूल बनेगा एक घंटा में, अगर एंजाइम प्रेजेंट रहेगा तो एक आधा सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, यानी कि 6 लाख पर सेकेंड में इतना सारा मॉलिक्यूल बनने लगेगा H two C O three का। अब नेचर ऑफ एंजाइम एक्शन की बात कर लेते हैं, तो नेचर ऑफ एंजाइम एक्शन में ये आता है, सबसे पहला ये होते हैं ई प्लस एस बनता है, जो ई एस बनता है, देन ई पी बनता है। ई यहाँ पे हो गया एंजाइम, एस हो गया सबस्ट्रेट और पी से प्रोडक्ट हो गया। सबसे पहले एंजाइम और सबस्ट्रेट जुड़ता है तो ई एस का फॉर्मेशन करता है। ई एस जो होता है वह बाद में कन्वर्ट कर जाता है एंजाइम और प्रोडक्ट में, और फिर बाद में एंजाइम और प्रोडक्ट अलग हो जाते हैं। स्टेप्स इसका हो गया, सबसे पहले फिटिंग होता है, फिटिंग के बाद बाइंडिंग, बाइंडिंग के बाद substrate breaks the chemical bonds, substrate and new enzyme product complex बनता है। तो ये सब स्टेज है। फिर उसके बाद फोर्थ स्टेप में होता है कि release enzyme run through catalytic cycle again ये करता है। Inhibition of succinic dehydrogenase by malonate, inhibition of succinic dehydrogenase, यानी कि सुसाइनिक डिहाइड्रोजिनेज सही से काम नहीं करता, यानी कि ये इनहिबिट होता है किसके द्वारा, मैलोनेट के द्वारा, जो क्लोजली रिजेंबल है substrate succinate, succinate in structure. It used in control of bacterial pathogen को कंट्रोल करने में ये मदद करता है। को फैक्टर में आ गए तो को फैक्टर हो गया कि एक एंजाइम है जो नॉन प्रोटीन वाला पार्ट होता है, प्रोटीन से मिलकर एंजाइम तो बनता है, लेकिन जो नॉन प्रोटीन वाला पार्ट होते हैं तो उसी को कोफैक्टर कहते हैं। Protein portion of enzyme, protein portion जो होता है एंजाइम का वह एपोजाइम कहलाता है और एंजाइम का जो नॉन प्रोटीन पोर्शन होता है उसको कोफैक्टर कहते हैं। तो कोफैक्टर जो होते हैं वह तीन टाइप्स के होते हैं। सबसे पहले प्रोस्थेटिक ग्रुप, प्रोस्थेटिक ग्रुप है कि it is tightly bound to apozyme से अच्छे से बाउंड होता है। In peroxidase and catalase which catalyse the breakdown of H two O two and O two, यानी कि पर ऑक्सीडेज जो होते हैं वह एच टू ओ टू और ओ टू को ब्रेक डाउन करने में मदद करता है। जो हीम जो होते हैं मतलब हीमोग्लोबिन में, तो हीम जो होते हैं वह एक प्रोस्थेटिक ग्रुप होते हैं। को एंजाइम, कोएंजाइम भी कोफैक्टर है। दीज आर ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। यह उस समय ऐड होता है जब ट्रांजिएंट स्टेट होता है। जैसे एग्जांपल हो गया कोएंजाइम निकोटिन एमाइड एडिनिन, जिसको एन ए डी कहते हैं, and N A D P contain niacin, मतलब बहुत सारे विटामिन्स में कोएंजाइम होते हैं। मेटल आयंस भी यह कोफैक्टर है। मेटल आयन में देख लेते हैं क्या चीज़ है। तो मेटल आयंस में कि metal ions with enzyme form coordination bond, coordination bond बनता है with side chain at the active site and the same time form one या ज़्यादा बॉन्ड्स भी ये बना लेता है सबस्ट्रेट। एग्जाम्पल जिंक एक कोफैक्टर है जो प्रोटियोलाइटिक एंजाइम कार्बोक्सी पेप्टाइडेस पर काम करता है। तो इस तरह से हमने देख लिया जितना भी सारा इम्पोर्टेंट बातें था याद करने वाला Biomolecule से रिलेटेड। ऐसे ही पढ़ने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करें और कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करें। Thank you.